हें अब डिबायन कैसे हो आप सभी आई होप की सभी लोग अच्छे होगे और अच्छे हो तो आपको मेरा प्रिबियस वीडियो कैसा लगा बताना जरूर कॉमेंट करके और जो भी मुझे जो मेरे सब्सक्राइबर हैं और रड़ी मैं डेली भूल जाती हैं तो जो मुझे मेर यह सेर भी जरूर से कर दिया करो तो आज में लेकर आएं हूं एक बहुत ही अच्छी जो कि आपके वेट लॉज के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है तो यह टी है एक दम कि इसका कलर कितना अच्छा है येलो टी पीने में एकदम बहुत टेस्टी है तो आप बढ़ते हुए बजन से परिसान है और आपने काफी सारे वेट्र लॉज रेमे डिज भी ट्राइप ली है आपने सप्लीमेंट भी ट्राइप ली है बटा कि वेट है जो की कम होने का नाम नहीं ले रहा है तो आज मैं आपको ëसी हम रमिटी बताने जा रही हूँ जो कि आपको जल्री का मैं बेट लॉस करने में हेल्फुल होगी नहीं आपको कोई एकक्सरसाईज करने की zijn जरुद पढ़ेगी इसमें नहीं आपको डायटिंग की जरुद पढ़ेगी इसमें और नहीं आपको किसी भी चीज की जरुद पढ़ने वाली है इसमें देखिए सबसे पहले में यहां लोगी औरेंज पील औरेंज पील जो होता है हमारे में औरेंज पील में जो होता है पैक्टिन पाया जाता है विटामिन C पाया जाता है जो कि हमारी इम्मिनिटी को बढ़ाता है और इसमें इसॉलियोवल और इंसॉलियोवल फाइबर होता है और anti-oxidant भी पाये जाते हैं संत्रे के छिलके में और संत्रे का छिलका हमारे collagen को भी बढ़ाता है और इसमें मैं one glass water लूँगी यह संत्रे के छिलके यानि कि हाप संत्रे का छिलका आपको लेना है जादा नहीं लेना है और second जो thing है वो लूँगी में long लॉंग में जो होता है हमारी में ये सरीर के इंफ्लेशन को तो हटाती ही है और साथ में मोटापे को भी घटाती है और इसमें मेटाबोलिक रेट को बढ़ा देती है जिसकी बजह से आपकी फैट बहुत जल्दी कम हो जाता है तो यहां पर यह मैंने लॉंग डेली है लॉंग को भी इसमें डाल देना है साथ में और फ़र्ड जो इंग्रीडेंट है वो है इलाची इलाची हमारे इस्ट्रेस को कम करता है और हमें नीद अच्छी लाने में भी बहुत ज़्यादा हेल्फुल होता है तो हमें दो इलाची लेनी है छिल के समय इसमें डाल देनी है और इलाची के से फिलेवर भी इसका बहुत अच्छा था है बहुत ही टेश्टी लगने वाली है यह टी आपको कड़ भी नहीं लगेगी बिलकुल भी और इसमें आप या तो आप ले सकते हो मिसरी टेस्ट के लिए और या फिर आप ले सकते हो सहद और जिन लोगों को डाइविटीज या सुगर है तो वो लोग सहद नहीं लेंगे वो लोग सिनेमन पाउडर ले सकते हैं हाप टेवल इस्पून तो ट्राई जरूर से कीजिएगा और आपके जोडों में दर्द रहता है ठकान रहती है रात को नीन नहीं आती है आपकी इम्मुनिटी बहुत ज़्यादा लो है बहुत जल्दी जल्दी आप लोग बीमार पड़ते हो और आपकी इस्किन का जो गलो है ये कहीं चला गया है हेर्स जो हैं काफी जड़ने और ये वीडियो आपका एक सल्यूशन की तरह होने वाला है तो आज में इस औरेंज से बनाऊंगी आपके लिए औरेंज से नहीं बस इसका छिलका छिलका आपको यूज करना है और ये टी आपको बनानी है जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और आपके घर में जो भ सुल्यूशन करना है तो आप इसका छिलका उतार करके रख लीजिएगा धूप में या छ्षाओ में जिस तरीके से भी आप शुखा कर रख सकते हो इसको और बाद तक भी ट्राई कर सकते हो गर्मियों में भी इजिली आप लोग इसे ट्राई कर सकते हो उस छिलके से ही तो यह जो टी है आपको मॉर्निंग में खाली पेट लेनी है और इवनिंग में आपको लेनी है चार से पांच वजे जो कि सभी लोगों का रूटीन होता है कि इवनिंग में भी टी लेते हैं जो लोगों को तो टू टाइमस ले लीजिए आपको आपको इस चाय को पीने के बाद तो आप लोग इसे एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा और अपने फेस के लिए आपको पता ही है कि कितनी ज्यादा हेलफुल होते हैं यह संत्रे के छिलकी इसमें विटामिन सी की पूरी मात्रा पाई जाती है तो आप लोग इसे जरूर से ट्राइ करना और फेट लोस के लिए तो यह सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है तो आप इसे जरूर से ट्राइ करना और अपने रिजल्स मेरे साथ जरूर से शेयर कर कोमेंट बोक्स में कोमेंट करके मुझे जरूर से बताना